Good morning friends, invasive mechanical ventilator की इस सीरीज़ में हम देखेंगे पार्ट फाइव, जिसमें कि हम डिफरेंट वेंटिलेटर्स की सेटिंग पर डिस्कस करेंगे और इस पार्ट में हम लोग वॉल्यूम कंट्रोल मोड एक डिटेल डिस्कस करेंगे। तो किसी भी patient को ventilator देने का जो गोल होता है वो होता है कि इस patient का ऑक्सीजन मेंटेन हो जाए। नॉर्मल ऑक्सीजन कितना होना चाहिए, 88 से 95% के बीच में आ जाए। उसको कोई एसिडोसिस नहीं होनी चाहिए। अगर PCO2 ज़्यादा है उसको वॉश आउट कराना है। ये ventilator का फंक्शन है। पर ये दोनों अचीव करने के लिए patient की कोई वर्क ऑफ ब्रीदिंग नहीं बढ़नी चाहिए और जो प्लेटू प्रेशर है, जिसमें मैंने पहले बताया था, प्लेटू प्रेशर का मतलब है कि एल्वियोलाई में प्रेशर कितना है, तो ये 30 सेंटीमीटर वाटर से कम होना चाहिए, क्योंकि इससे ऊपर अगर प्रेशर होगा तो बैरोट्रोमा, जिसमें कि एल्वियोलाई रप्चर हो सकते हैं, उसका रिस्क बढ़ जाता है। अब जैसे पहले मैंने बताया था कि ventilator से दो टाइप की ब्रेथ दे सकते हैं, एक होती है प्रेशर कंट्रोल, एक, एक होती है वॉल्यूम कंट्रोल। दोनों में डिफरेंस मैंने क्या बताया था, जैसे काम सेम है दोनों का, ventilator को एयर पुश करनी है अंडर प्रेशर। तो अगर हम वॉल्यूम कंट्रोल मोड सेट करते हैं तो इसमें हमें टाइडल वॉल्यूम सेलेक्ट करना पड़ेगा, जैसे फॉर एग्जांपल 500 ml। तो 500 ml deliver करने के लिए जो प्रेशर होगा वो ventilator लगाएगा और वो प्रेशर हमें मॉनिटर करना है। दूसरे में क्या था, प्रेशर कंट्रोल मोड। तो इसमें क्या है कि हमें प्रेशर सेट करना है, जैसे फॉर एग्जांपल 20 सेंटीमीटर वाटर का। तो इस प्रेशर पे टाइडल वॉल्यूम कितना जनरेट होगा ये डिपेंड करेगा पेशेंट्स की lungs and chest wall condition पे। तो दोनों में ही ventilator काम है वो है एयर पुश करना। एक में हम वॉल्यूम सेट कर दे रहे हैं, प्रेशर देख रहे हैं, दूसरे में प्रेशर सेट कर रहे हैं और वॉल्यूम देख रहे हैं। अब कई लोगों ने ये पूछा कि कौन सा मोड बेटर है, volume control mode is better और pressure control is mode, mode is better. तो मेरा एक ऑनेस्ट आंसर ये है कि दोनों ही मोड अच्छे हैं क्योंकि पर्पस सेम है। तो कौन सा यूज़ करना चाहिए जिसमें कि आप कंफर्टेबल हो, जो आप अच्छे सेट कर सकते हैं, अच्छे से मॉनिटर कर सकते हैं, वो मोड बेटर होता है। तो जैसे पर्सनली मुझे वॉल्यूम कंट्रोल पसंद है, हो सकता है किसी को प्रेशर कंट्रोल पसंद हो। तो इसमें जो भी आप प्रीफर करते हो वो मोड दे सकते हैं। दोनों मोड से कुछ फ़ायदे नुकसान हैं जो कि हम आने वाले क्लासेस में डिस्कस करते रहेंगे, क्योंकि patient की जो रिक्वायरमेंट है वो है कि एडिक्वेट वॉल्यूम मिल जाए उसको, जैसे टाइडल वॉल्यूम, रेस्पिरेटरी रेट मिल जाए उसको, और उसका मिनट वेंटिलेशन उसका मिनट वेंटिलेशन मिल जाए ताकि उसके सी ओ टू वॉश आउट हो सके और अनदर पीप मिल सके। तो ये चारों चीज़ें ये दोनों मोड ही प्रोवाइड कर सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब कौन सा मोड यूज़ करना चाहिए, पहले डिसाइड करना है कि वॉल्यूम कंट्रोल करना है या प्रेशर कंट्रोल करना है। दोनों मोड में ही कौन सा फर्दर मोड यूज़ करना है। तो जब patient फर्स्ट टाइम आता है तो उस समय पे हमें कंट्रोल मोड या असिस्ट कंट्रोल, ये दोनों मोड एक ही सेटिंग में होते हैं। जब patient इंप्रूव करने लगता है, इसको हम बोलते हैं कि patient को वीन ऑफ करना है, मतलब patient को ventilator से बाहर निकालने की प्रक्रिया शुरू हो जाती है। उसमें हम लोग एस I M V mode रखते हैं, जिसमें कि एडिशनल प्रेशर सपोर्ट भी देते हैं। जब patient काफ़ी इम्प्रूव हो जाता है, अपना सांस खुद ले सकता है, लेकिन अभी भी थोड़ी बहुत ventilator की ज़रूरत है, ऐसे patient को प्रेशर सपोर्ट या वॉल्यूम सपोर्ट वेंटिलेशन लगाते हैं। तो ये एक वीन ऑफ का मेथड है। अब हम देखेंगे कि वॉल्यूम कंट्रोल मोड होता क्या है। वॉल्यूम कंट्रोल एक मिसनोमर है जिसमें कि हम वॉल्यूम सेट करते हैं और ventilator उस वॉल्यूम को प्रेशर के साथ अंदर पुश करता है। तो इसमें कंट्रोल मोड हो सकता है जिसमें कि पेशेंट्स कोई एफर्ट नहीं लगाएगा, जो भी ब्रेथ देना है मशीन देगी। कंट्रोल ब्रेथ मतलब ventilator ने पूरा कंट्रोल कर रखा है। असिस्ट कंट्रोल कि असिस्ट कंट्रोल क्या होता है कि असिस्ट करेगा, अगर patient ट्रिगर करता है तो ventilator सांस दे देगा, अगर patient ट्रिगर नहीं करता है तभी कंट्रोल मोड में कन्वर्ट हो जाएगा, मतलब ventilator अपनी सांस देगा, जो आपने रेस्पिरेटरी रेट सेट कर रखी है उतनी रेस्पिरेटरी रेट दे देगा। तो दोनों ये कंट्रोल मोड और असिस्ट कंट्रोल एक ही मोड में होते हैं। दूसरा S I M V and pressure support. तो ये चारों हम डिस्कस करेंगे वन बाई वन। तो पहले सबसे पहले देखते हैं कि ventilator में सेटिंग कैसे करते हैं। तो इसमें आप देख सकते हैं ये मैके का ventilator है जो मैंने प्रीवियस में डिस्कस किया था। इसमें एक कंट्रोल पैनल होता है, ये यहाँ पे देख रहे हैं प्रेशर कंट्रोल लिखा हुआ है। जब इस बटन को दबाते हैं तो इसमें कई सारे मोड ऑप्शंस आ जाते हैं, जैसे volume control, pressure control, P R V C, pressure support, volume support, S I M V. तो ये काफ़ी सारे ऑप्शंस आ जाते हैं। तो इस ऑप्शंस में से हमें डिसाइड करना है कि हमें कौन सा चाहिए। तो सबसे पहले हम लगाते हैं वॉल्यूम कंट्रोल। ये देखिए वॉल्यूम कंट्रोल सेलेक्ट कर लिया और इस पैनल पे देखेंगे बहुत सारी सेटिंग्स हैं।
तो इसमें होते हैं सेट पैरामीटर्स जो हमें सेट करने हैं किसी patient को वेंटिलेट करने में। ऑब्जर्व पैरामीटर्स जो हमने सेट किया है वो कितना अचीव हो रहा है, तो ये डिपेंडेंट हो गया। ऑब्जर्व मतलब डिपेंडेंट, जो डिपेंड है किस पर, जो हमने सेट पैरामीटर्स किए हैं। तो दो हो गए, सेट पैरामीटर्स, ऑब्जर्व पैरामीटर्स। तो देखिए ventilator में ये वाले हैं, देखिए बेसिक लिखा हुआ है, तो ये बेसिक हैं जो हर किसी patient में चेंज करने होते हैं। जैसे इसमें है tidal volume, respiratory rate, PEEP, F I O two. दूसरे जो कॉलम है उसमें है इंस्पिरेटरी एंड एक्सपिरेटरी का रेशियो, आई रेशियो, और तीसरा है ट्रिगर। तो जो बेसिक मोड्स हैं हर patient में यूज होंगे, और जो बाकी जो कॉलम है ये आप एक कांस्टेंट भी रख सकते हैं एंड patient टू patient थोड़ा वेरी भी कर सकता है। तो इसमें देखिए क्या क्या सेट करते हैं हम लोग। ये वॉल्यूम कंट्रोल है, तो हमें वॉल्यूम सेट करना है, मतलब टाइडल वॉल्यूम सेट करना है कि patient को कितना जाना है। कितना टाइडल वॉल्यूम सेट करते हैं डिपेंड्स ऑन कितना मिनट वेंटिलेशन रिक्वायर्ड है patient. तो मिनट वेंटिलेशन एक मोटा मोटा आइडिया होता है, जो आइडल बॉडी वेट होता है, जिसका मैं फॉर्मूला डिस्कस कर चुका हूँ, इंटू हंड्रेड। तो ideal body weight into hundred. से फॉर एग्जांपल मेरा आइडल बॉडी वेट सेवेंटी के जी है, तो लगभग सेवन लीटर मिनट वेंटिलेशन मुझे चाहिए। तो टाइडल वॉल्यूम कितना होना चाहिए, ideal body weight into six to eight. अगर मैं सेवेंटी के जी का हूँ तो लगभग five hundred M L tidal volume होना चाहिए। तो ये हम टाइडल वॉल्यूम सेट कर लेते हैं यहाँ पे according to ideal body weight. फिर रेस्पिरेटरी रेट, जैसे मिनट वेंटिलेशन हमें चाहिए सेवन लीटर, आपने five hundred M L tidal volume choose कर लिया, उसी से हम रेस्पिरेटरी रेट काउंट कर लेंगे। ऑन एवरेज लगभग फिफ्टीन टू ट्वेंटी रखते हैं। फिर रखते हैं पीप। पीप क्या होता है, जिसमें पहले भी बताया था कि एंड एक्सपिरेटरी एयरवे कोलैप्स को रोकने के लिए जो प्रेशर रिक्वायर्ड होता है वो होता है पीप। तो पीप क्या करता है, ये एफआरसी बढ़ा देता है और एल्वियोलाई को कोलैप्स होने से प्रिवेंट करता है at the phase of end expiration. तो पीप मोटा मोटा फोर टू सिक्स हर patient में सेट की जाती है। किसी किसी में ज़्यादा सेट की जाती है जैसे ए आर डी एस में, और किसी किसी में कम की जाती है, लेकिन मोटा मोटा चार सब में रखनी, चार से छः सभी patient में रखनी चाहिए। फिर है ये F I O two. F I O two क्या होता है, fraction of oxygen in air. Normal environment में ये ट्वेंटी वन परसेंट होता है। हम लोग ventilator से हंड्रेड परसेंट तक दे सकते हैं। कितना एफ आई ओ टू देना है डिपेंड्स ऑन कि patient का ऑक्सीजन सेचुरेशन कितना है। जैसे patient का सेचुरेशन अगर सेवेंटी परसेंट है तो एफ आई ओ टू आप हंड्रेड परसेंट से स्टार्ट कीजिए, और जैसे सेचुरेशन बढ़ता जाएगा वैसे हम एफ आई ओ टू कम करते जाएंगे।
फिर है ये आई रेशियो। आई रेशियो क्या होता है? इंस्पिरेटरी टू एक्सपिरेटरी रेशियो। इसमें क्या है कि इंस्पिरेशन में आपको कितना टाइम देना है और एक्सपायरेशन में कितना टाइम देना है, तो ये हम सेट करते हैं। नॉर्मल हेल्थी पीपल में ये लगभग वन इज टू टू होता है। मतलब अगर थ्री सेकेंड्स की साइकिल है तो वन सेकेंड इंस्पिरेशन होगा और टू सेकेंड्स एक्सपायरेशन होगा। तो हमें कितना सेट करना है डिपेंड्स ऑन कि आप किस patient में ये ventilator लगा रहे हैं। अगर ऑब्स्ट्रक्टिव लंग डिजीज है, फॉर एग्जांपल सीओपीडी है, जिसमें कि एक्सपायरेशन हमें प्रोलॉन्ग चाहिए क्योंकि सीओ टू वॉश आउट कराना है, तो ऐसे patient में आई रेशियो ज़्यादा देना पड़ेगा, one is to three, one is to three point five. अगर patient आईएलडी का है जिसमें कि हमें ऑक्सीजन ज़्यादा बढ़ाना है, या एआरडीएस का है, या निमोनिया का है जिसमें कि हमें ऑक्सीजनेशन की प्रॉब्लम है, ऐसे patient में हमें इंस्पिरेटरी फेज बढ़ाना पड़ेगा, क्योंकि हम ऑक्सीजन कब दे रहे हैं तो patient इंस्पायर कर रहा है। तो ऐसे में क्या है, जो आई रेशियो है वो हमें कम करना है। तो नॉर्मल वन इज टू है, तो उसको हम कम करके one is to one point five, one is to one, और अगर ये रिवर्स कर दें इसको, मतलब टू इज टू वन कर दें, मतलब inspiratory phase two second, expiratory phase one second, इसको बोलते हैं इनवर्स रेशियो वेंटिलेशन। ये कहाँ यूज होता है? एआरडीएस में। तो ये होता है आई रेशियो। फिर माइनर सेटिंग्स होती हैं जैसे टी पॉज। टी पॉज क्या होता है? जब इंस्पिरेशन खत्म हो जाता है उसके बाद में ब्रेथ होल्डिंग होती है, मतलब इंस्पिरेशन खत्म हो जाने हो जाने के बाद में आप इंस्पिरेटरी जो ट्यूब है उसको बंद कर दीजिए और एक्सपायरेटरी ट्यूब पहले से ही बंद है, तो होल्ड होता है, hold between inspiration and expiration, ये होता है टी पॉज, मतलब होल्ड। ये यूजली हम फाइव परसेंट के आसपास रखते हैं। फिर होता है टी इंस्पिरेटरी राइज, ये होता है बेस लाइन से पीक इंस्पिरेटरी फ्लो जाने में कितना टाइम लगता है। ओके, मतलब बेस लाइन से एंड इंस्पिरेटरी प्रेशर पहुंचने में कितना टाइम लगता है, उसको बोलते हैं टी इंस्पिरेटरी राइज। जब हम ग्राफ देखेंगे तब आपको ये बेटर समझ में आएगा। फिर है ट्रिगर फ्लो। ये ट्रिगर फ्लो क्या होता है? जैसे मैंने बताया था कि patient को ट्रिगर करने के लिए क्या चाहिए, जो मसल्स हैं, रेस्पिरेटरी मसल्स हैं, जब वो कॉन्ट्रैक्ट करेंगी, जब नेगेटिव प्रेशर जनरेट होगा, जब फ्लो बाहर से अंदर तरफ जाएगा।
मतलब जब सांस लेना है तो मसल्स को नेगेटिव प्रेशर जनरेट करना पड़ेगा, जिससे कि फ्लो अंदर जाएगा। जब फ्लो अंदर आएगा तो ventilator सेंस करेगा patient को सांस चाहिए, वो ट्रिगर होता है। तो इसमें ट्रिगर फ्लो का मतलब क्या है कि फ्लो patient जनरेट कर रहा है टू इनिशिएट ventilator मशीन। फिर ये एक आप छोटा सा पैनल देख रहे हैं, इसमें तीन चीजें हैं, T I, M V and V. T I क्या है? ये है इंस्पिरेटरी टाइम। इसका मतलब ये है कि ventilator को एक प्रीसेट टाइडल वॉल्यूम जो आपने सेट कर रखा है, टाइडल वॉल्यूम या प्रेशर सेट कर रखा है, वो कितने टाइम में Lungs के अंदर पहुंचाना है, that is inspiratory time. Okay. दूसरा है मिनट वेंटिलेशन, एक मिनट में कितना वॉल्यूम उसको अंदर पहुंचाना है, ये क्या हो जाएगा, tidal volume into respiratory rate. तीसरा है वी, वी होता है इंस्पिरेटरी फ्लो रेट। जैसे आपने टाइडल वॉल्यूम सेट कर दिया 380 का, अब एक सेकंड में ये उसको ventilator को अंदर पहुंचाना है, तो इसका फ्लो रेट कितना हो जाएगा, कितना हो जाएगा, 380 एम एल पर सेकेंड। इसको हम मिनट में भी कैलकुलेट करते हैं, लीटर पर मिनट में। तो आप इसमें देख सकते हैं कि ये रेस्पिरेटरी रेट 20 की है, मतलब 3 सेकंड की एक साइकिल है। हमने आई रेशियो कितना रखा है, वन इज टू टू, तो 1 सेकंड का इंस्पिरेशन, 2 सेकंड का एक्सपायरेशन होना चाहिए। पर आप इस पैनल में देख रहे हैं कि ये टी इंस्पिरेटरी है 0.7 का है, मतलब 23% है। तो हमने सेट कितना किया है, 33%, क्योंकि 1 सेकंड की इंस्पिरेटरी है ना, तो 1 सेकंड का मतलब हो गया 33%, थर्टी थ्री, थ्री परसेंट का इंस्पिरेशन और 66% का एक्सपायरेशन। पर इसमें देखने वाली बात यह है कि हम 10% पॉज भी दे रहे हैं, मतलब इंस्पिरेशन में हम लोग पॉज भी दे रहे हैं। इसका मतलब कि 23% इंस्पिरेटरी टाइम हो गया और 10% ये हो गया, तब हो गया 33%। तो प्रैक्टिकली देखा जाए हमने सेट 1 सेकेंड कर रखा है, लेकिन टी इंस्पिरेटरी 0.7 सेकेंड ही है। तो 0.7 सेकेंड में ventilator को 380 एम एल पुश करना है इनसाइड द बॉडी। क्लियर? अब ये हमने सेट कर दिया। अब सेट करके भूलना नहीं है, क्या करना है, जो हमने सेट किया है वो डिलीवर हो रहा है या नहीं हो रहा है वो हमें चेक करना है। कैसे चेक करेंगे, इस वाले कॉलम में आप देख रहे हैं, ये वाला कॉलम, ये वाला है जो डिलीवर हो रहा है patient को। अब इसमें देखिए सबसे नीचे चलते हैं, ये होता है V T I, V T I, V T E, मतलब इंस्पिरेटरी में टाइडल वॉल्यूम कितना मिल रहा है और एक्सपिरेटरी में कितना छोड़ रहा है। तो देखिए 380 हमने एम एल सेट किया है और patient कितना मिल रहा है, 390, तो बढ़िया है, कम नहीं होना चाहिए। दूसरा है एक्सपिरेटरी फेज में टाइडल वॉल्यूम, जितना सेट किया है उतना ही होना चाहिए। अगर उससे ज़्यादा कम है, इसका मतलब इंस्पिरेटरी तो पूरा जा रहा है लेकिन एक्सपिरेटरी बाहर नहीं निकल रहा है, इसका मतलब कहीं से लीक हो रहा है। और मोस्ट कॉमन लीक कहाँ से होता है, जो कफ होता है एंडोट्रेकियल ट्यूब का, वो डिफ्लेट हो जाए या फट जाए तो साइड से लीक होता है, एंडोट्रेकियल साइड से लीक होता है। तो कैसे पता लगेगा, उसमें tidal volume in expiratory phase कम हो जाएगा। फिर ये है मिनट वेंटिलेशन। मिनट वेंटिलेशन कैसे आएगा, tidal volume into respiratory rate. Respiratory rate कितना है, 20। ये है एफ आई ओ टू, हमने कितना सेट किया है, 27%, इसमें कितना शो कर रहा है, 27%। कभी मान लो कि आपने 27 सेट किया है लेकिन यहाँ पे 21% है, और आपने 100% सेट किया है लेकिन यहाँ पे 21% है, इसका मतलब ऑक्सीजन सप्लाई है ही नहीं, या तो ऑक्सीजन आ नहीं रही है पाइपलाइन में या कहीं से ऑक्सीजन पाइप फट गया है। ओके, फिर देखते हैं ये पीप जो हमने सेट किया है वो सेम है कि नहीं है। अगर हमने सेट 6 किया है और यहाँ पे 12 दिखा रहा है, इसका मतलब कुछ तो प्रॉब्लम है। क्या प्रॉब्लम है, ऑटो पीप जनरेट कर रहा है। 6 हमने सेट किया है, 6 का वो ऑटो पीप है, इसलिए 12 हो गया। फिर देखते हैं ये peak pressure, one of most important things we have to look for. तो पीक प्रेशर कितना होता है, जैसे हमने वॉल्यूम कंट्रोल दिया, थ्री एटी एम एल सेट कर रखा है हमने, थ्री एटी एम एल सेट कर रखा है, तो इसको देने में जितना प्रेशर ventilator को चाहिए, तो airway pressure plus alveolar pressure दोनों को मिला के जो प्रेशर होता है वो होता है पीक प्रेशर। तो पीक प्रेशर कौन सा प्रेशर हो गया, जो एयरवे प्लस एल्वियोलाई का जाएगा। अगर इसमें से एयरवे का प्रेशर हटा दो, मतलब at the end of inspiration अगर आप इंस्पिरेटरी होल्ड कर दीजिए, तो जो प्रेशर आएगा वो होगा एल्वियोलाई का प्रेशर, उसको बोलते हैं प्लाटू प्रेशर। तो प्लेटू प्रेशर अगर ज़्यादा होगा तो बैरोट्रोमा हो सकता है। तो, अ, प्लेटू प्रेशर कितना रखते हैं, लेस देन 30। तो ये हमें मॉनिटर करना होता है। तो ये एक मोटी मोटी सेटिंग्स हो गई, क्या क्या करना है हमें वॉल्यूम कंट्रोल में, और ये ऑब्जर्व, ऑब्जर्वेशन हो गया कि क्या क्या डिलीवर हो रहा है। चलिए अब आगे इसको चला के देखते हैं।
देखिए अब हमने सेट कर दिया है, अब इसमें ये ग्राफ आना स्टार्ट कर दिया है। ओके, जैसे मैंने पहले बताया था कि वॉल्यूम कंट्रोल में क्या-क्या इसमें देखते हैं ग्राफ, कौन-कौन से ग्राफ होते हैं। इसमें तीन ग्राफ होते हैं। जो टॉप में ग्राफ है ये है प्रेशर टाइम ग्राफ, दूसरा वाला ग्राफ है ये है फ्लो टाइम ग्राफ, तीसरा है volume time graph, tidal volume. तो इसमें आप देख रहे हैं छोटी-छोटी चीजें, ये छोटे-छोटे डंडे दिख रहे हैं, जो डॉट्स दिख रहे हैं, ये एक सेकंड का ड्यूरेशन है, ये one second, one second, one second, इस तरह से ये। ठीक है, तो आप देख रहे हैं जैसे मैंने पहले बताया था कि वॉल्यूम कंट्रोल में जो ये बेस लाइन है, तो बेस लाइन से जितना ऊपर होगा ये है पीप। तो हमने पीप कितना सेट कर रखा है, छः का। अगर पीप बढ़ा देंगे तो ऊपर और चला जाएगा। फिर क्या है कि टाइडल वॉल्यूम देने के लिए कांस्टेंट फ्लो होता है। तो देखिए इसमें फ्लो कांस्टेंट है, ये देख रहे हैं। तो वॉल्यूम कंट्रोल में फ्लो कांस्टेंट होता है, लेकिन प्रेशर कंट्रोल में प्रेशर कांस्टेंट होता है। तो ये वॉल्यूम कंट्रोल है इसलिए इसमें फ्लो कांस्टेंट है इसमें। ठीक है, तो फ्लो पूरी इंस्पिरेटरी फेज में कांस्टेंट जा रहा है, इसका मतलब एयर में प्रेशर बढ़ता जा रहा है। अब देखिए प्रेशर बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, यहाँ पे ही ये पीक प्रेशर आ गया है। इसके बाद में हमने होल्ड कर दिया, इसमें देखा होगा कि टी होल्ड हमारा टेन परसेंट था। तो देखिए होल्ड जब कर देंगे इसका मतलब क्या हुआ कि एयरवे में फ्लो बंद हो जाएगा, तो जो भी प्रेशर बचेगा वो एल्वियोलाई का प्रेशर बचेगा। इसमें देखिए ये पीक प्रेशर है, यहाँ पे होल्ड कर दिया तो देखिए ये जो प्रेशर आएगा ये प्लेटू प्रेशर है। तो प्लेटू प्रेशर का मतलब प्रेशर इन द एल्वियोलाई। फिर उसके बाद में ये एक्सपिरेटरी फेज है, इसके बाद में बेस लाइन। बेस लाइन कितना होगा, पीप, जितना हमने पीप सेट किया है सिक्स का पीप। तो ये हो गया प्रेशर टाइम ग्राफ। दूसरा है फ्लो टाइम ग्राफ। इसमें आप देख रहे हैं कि फ्लो तुरंत ही बढ़ जा रहा है, उसके बाद में कांस्टेंट है, फिर फ्लो एकदम से खत्म हो गया और यहाँ पे ये पॉज है। देखिए ये एक्सपिरेटरी फेज है, ये इंस्पिरेटरी फेज है ये। तो इसके बीच में जो ये टाइम है, यहाँ पे फ्लो जीरो हो जाता है, ये है टी पॉज। अब ये वेंटी में देखेंगे कि कैसे देखते हैं। फिर ये है वॉल्यूम, वॉल्यूम टाइम ग्राफ। तो ये यहाँ से स्टार्ट हुआ, टाइडल वॉल्यूम इसने डिलीवर किया, ये पॉज है जो पॉज सेट किया था, उसके बाद में एक्सपिरेटरी। तो ये दोनों बराबर होंगे, इंस्पिरेटरी एक्सपिरेटरी। तो ये चीज़ हमें देखना है और ग्राफ समझ के हमें ट्रबल शूट भी करना है बाद में। अब देखिए इसमें मैं पैरामीटर सेट करूंगा एक एक करके और आपको मैं ग्राफ दिखाऊंगा।
तो ये हो गया वॉल्यूम कंट्रोल के तीन ग्राफ हो गए ये। ओके, अब इसमें देखिए, अब मैं सेट करता हूँ आई रेशियो। ये आई रेशियो वन टू का सेट है ये। अब देखिए मैं आई रेशियो बढ़ा देता हूँ वन पॉइंट टू नाइन। देखिए पहले पॉइंट सेवन सेकेंड था ये टी इंस्पिरेटरी, अब मैंने एक्सपिरेटरी फेज प्रोलॉन्ग कर दी। जब मैंने एक्सपिरेटरी फेज प्रोलॉन्ग कर दी तो इंस्पिरेटरी जो फेज है, सांस लेने की फेज है, वो छोटी हो गई। देखिए पहले पॉइंट सेवन सेकेंड था, अब पॉइंट फोर एट हो गया। पहले ये कितना था ये, I think twenty five percent, twenty three percent, अब ये हो गया सिक्सटीन परसेंट। ओके, तो अब आपको ये इमेजिन करिए कि जो टाइडल वॉल्यूम पहले हम पॉइंट सेवन सेकेंड में दे रहे थे, अब हमें कितने सेकेंड में देना है, पॉइंट फोर एट सेकेंड में, क्योंकि इंस्पिरेटरी फेज छोटा हो गया, एक्सपिरेटरी फेज बड़ा हो गया। ऐसा कब करते हैं, जब हमको सी ओ टू वॉश आउट कराना है, मतलब सीओपीडी पेशेंट्स में, उसमें हम एक्सपिरेटरी फेज प्रोलॉन्ग कर देते हैं। तो देखिए अब ग्राफ पे क्या फर्क पड़ेगा, देखिए टू पॉइंट नाइन कर दिया, ओके कर दिया। अब देखिए ये आप देख पा रहे हैं, अब इंस्पिरेटरी का टाइम छोटा हो गया, तो 380 एम एल जो टाइडल वॉल्यूम सेट किया था हमने, इसको देने के लिए प्रेशर ज़्यादा देना पड़ेगा, किसको, ventilator को। तो देखिए यहाँ पे ये पहले वाला है, ये नया वाला है। देखिए पीक प्रेशर बढ़ गया, बढ़ गया नहीं बढ़ गया। तो जब हम आई रेशियो बढ़ा देंगे तो प्रेशर ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगा। दूसरा इसमें हम क्या देखना है हमें, जो टी इंस्पिरेटरी टाइम था वो भी देखिए इसमें अप्रिशिएट कर सकते हैं। ये टी इंस्पिरेटरी टाइम है यहाँ से लेकर यहाँ तक, पहले वाले इसमें जब हमने बढ़ा दिया, सॉरी आई रेशियो बढ़ा दिया तो टी इंस्पिरेटरी फेज छोटा हो गया। तो देखिए ये छोटा हो गया, कैन यू अप्रिशिएट, ये छोटा हो गया, पहले ये बड़ा था। दूसरे वाले ग्राफ में देखें तो ये पहले वाला ग्राफ है, ये नया वाला सेटिंग है। ये आप देख रहे होंगे कि फ्लो इसमें कम है, इसमें फ्लो बढ़ गया, देख रहे हैं एज कंपेयर टू दिस। तो इसका मतलब क्या हुआ कि 380 एम एल को अब कम समय में देना है तो फ्लो रेट बढ़ाना पड़ेगा। पहले 0.7 सेकेंड में डिलीवर करना था, अब 0.48 सेकेंड में डिलीवर करना है। तो देखिए फ्लो भी बढ़ गया, फ्लो बढ़ गया और टाइम कम हो गया। इसमें टाइम देखिए और इसमें टाइम देखिए, तो टाइम कम हो गया, जबकि एक्सपिरेटरी फेज बड़ा हो गया। ये देखिए ये एक्सपिरेटरी फेज यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, यहाँ तक गया है ये, जबकि इसमें ये और बड़ा हो गया है। तो ये हमें ग्राफ में देखना है कि ventilator में हम लोग क्या कर रहे हैं, लेकिन टाइडल वॉल्यूम सेम रहेगा, ये पहले भी सेम था, अभी भी सेम रहेगा, क्योंकि हमने 380 एम एल कांस्टेंट सेट कर रखा है। अब आगे चलते हैं, तो ये हमने देख लिया, ठीक है। इसमें एक और चीज़ नोटिस करने वाली बात है, पहले जो पीक प्रेशर था 24 था, अब कितना हो गया 28, क्योंकि अब उतना ही वॉल्यूम हमें ज़्यादा प्रेशर लगा के देना पड़ रहा है। तो पहले 24 था, अब 28 हो गया। तो आई रेशियो बढ़ाने पे क्या क्या चेंज हो जाता है, टी इंस्पिरेटरी छोटा हो जाएगा, पीक प्रेशर बढ़ जाएगा और इंस्पिरेटरी फ्लो वॉल्यूम जो इंस्पिरेटरी फ्लो रेट है वो भी बढ़ जाएगा। तो ये हो गया आई रेशियो। अब एक काम करेंगे कि हम अब आई रेशियो को वापस से 1.2 कर देंगे। अब देखिए टी पॉज, अब हम टी पॉज सेट करते हैं। देखिए वापस से फिर से ये मैंने आई रेशियो वापस से मैंने वन रेशियो टू कर दिया। देखिए अब फिर से ये हो गया, ये पीक प्रेशर पहले 28 का था, अब ये 24 का आ गया। देख रहे हैं, ये पहले पीक प्रेशर था, ये नया वाला पीक प्रेशर। फ्लो पहले ज़्यादा फ्लो था, देखिए कितना फ्लो है, अब ये फ्लो कम हो गया। टाइम बढ़ गया, ये पहले का टाइम है, ये नया टाइम है। तो ये होता है आई रेशियो। अब हम देखते हैं टी पॉज। टी पॉज में आपको क्या बताया था, टी पॉज बताया था कि इंस्पिरेटरी में कितना होल्ड कर रहे हैं। देखिए जैसे इसमें टेन परसेंट हमने सेट कर रखा है, टेन परसेंट सेट करने के बाद में टी आई कितना है, पॉइंट सेवन, पीक प्रेशर है ट्वेंटी फोर। अब देखिए हम इसको चेंज कर रहे हैं, अब इसको हमने टू कर दिया, टू परसेंट। जब हमने होल्ड टू परसेंट कर दिया, मतलब जो टी इंस्पिरेटरी था उसमें से होल्ड पहले दस परसेंट था, अब हमने केवल टू परसेंट कर दिया, तो टी इंस्पिरेटरी टाइम घटेगा कि बढ़ेगा? बढ़ेगा। ओके, तो टी इंस्पिरेटरी टाइम बढ़ जाएगा, मतलब अब ventilator को 380 एम एल डिलीवर करने के लिए कम प्रेशर चाहिए, क्योंकि टाइम बढ़ गया ना, और फ्लो कम चाहिए ज़्यादा चाहिए, फ्लो भी कम चाहिए, टाइम बढ़ जाएगा। अब देखिए इसमें ग्राफ देखते हैं हम लोग, ये देखिए, कैन यू अप्रिशिएट, ये पीक प्रेशर पहले का है, ये पीक प्रेशर बाद का है। ओके, पहले 24 था, अभी 23 हो गया। इंस्पिरेटरी फ्लो रेट पहले ज़्यादा थी, अब कम हो गई, क्योंकि टाइम बढ़ गया, टी इंस्पिरेटरी टाइम बढ़ गया, क्योंकि जो होल्ड था वो हमने कम कर दिया। टाइडल वॉल्यूम में कोई फर्क पड़ा? नहीं पड़ा। पर देखिए ये पॉज आप देख रहे हैं, ये इंस्पिरेटरी फेज, ये टाइडल वॉल्यूम है, ये वाला, ये टी पॉज है, ये इंस्पिरेशन पे पॉज था, ये अब यहाँ पे चला गया। तो क्या क्या चेंज आए टी इंस्पिरेटरी कम करने पे? टी इंस्पिरेटरी टाइम बढ़ गया, प्रेशर कम हो गए, इंस्पिरेटरी फ्लो रेट भी कम हो गया, और जो होल्ड था वो भी कम हो गया।
तो ये बहुत फ्रीक्वेंट सेटिंग नहीं होती है जो हमें करना हो। अब हम वापस से इसको बढ़ा देते हैं। देखिए अब हमने 15 कर दिया। जब हम 15 कर देंगे तो क्या होगा, जो टी इंस्पिरेटरी है वो छोटा हो जाएगा, मतलब प्रेशर बढ़ जाएंगे, इंस्पिरेटरी फ्लो रेट भी बढ़ जाएगी, क्योंकि अब छोटा टाइम हो गया थ्री एटी एम एल डिलीवर करने के लिए। हाँ, अब देख रहे हैं हमने टी पॉज बढ़ा दिया, मतलब इंस्पिरेटरी होल्ड बढ़ा दिया, तो इंस्पिरेशन का टाइम था वो छोटा हो गया। अब देखिए प्रेशर इसमें देखिए क्या हुआ, बढ़ गया, क्योंकि जो थ्री एटी एम एल जो सेट कर रखा है वो बढ़ाने देने के लिए प्रेशर बढ़ जाएगा। देखिए ये प्रेशर, पीक प्रेशर देखिए, यहाँ पे देखिए और यहाँ पे देखिए, तो यहाँ पे बढ़ गया, यहाँ पे कम हो गया। ऐसी इंस्पिरेटरी फेज देखिए, यहाँ पे कम है, यहाँ पे बढ़ गई। ये पहला वाला है। जब टी पॉज बढ़ा दिया तो देखिए फ्लो रेट बढ़ गई, जबकि पहले क्या फ्लो रेट कम। तो ये होता है टी पॉज का सेटिंग। ये बहुत ही फ्रिक्वेंटली नहीं करते हैं, ये यूजली हम फाइव परसेंट पे सेट कर देते हैं या थोड़ा कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, इसका बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल एप्लीकेशन नहीं है। अब देखते हैं टी इंस्पिरेटरी टाइम, इसको नॉर्मल कर देते हैं। अब देखते हैं हम टी इंस्पिरेटरी राइज। जैसे टी इंस्पिरेटरी राइज मैंने बताया था कि क्या होता है कि बेस लाइन से पीक इंस्पिरेटरी फ्लो जाने में जितना समय लगता है, ये भी परसेंटेज में होता है। अब आप देखिएगा, जैसे यहाँ से मैं चेंज करूँगा, ये इंस्पिरेटरी फ्लो रेट भी चेंज होगा। देखिए अब जैसे इसको मैं बढ़ा देता हूँ, इसे बढ़ाएंगे तो देखिए ये भी बढ़ रहा है, क्योंकि टाइम उतना ही है, लेकिन हमने देखिए अब इसमें देखिए ये बेस लाइन से at the end of inspiratory जाने के लिए फ्लो रेट इसमें हमें ज़्यादा चाहिए, जबकि इसमें क्या है कि स्लेंटिंग लाइन आ गई, आराम आराम से ये पहुंच रहा है। तो बस इसका इतना ही रोल है। यूजली हम लोग ये फाइव टू टेन परसेंट सेट कर देते हैं, इसका बहुत ज़्यादा हम लोग चेंज नहीं करते हैं, patient टू patient बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंस नहीं है, स्पेशली अनकॉन्शियस patient में। हाँ, कॉन्शियस patient में थोड़ा सा ध्यान रखते हैं, क्योंकि ये जैसे कि patient मान लो कॉन्शियस है तो एकदम से आप थ्री एटी एम एल पुश कर देंगे, patient अनकंफर्टेबल होता है, तो आप टी इंस्पिरेटरी राइज है वो थोड़ा सेट कर दीजिए तो ये धीमे धीमे जाएगा, तो थ्री एटी एम एल धीमे धीमे पीक तक जाएगा ये, इसमें इतना ही अंतर है। फिर हम देखते हैं तो वापस से फाइव परसेंट कर देते हैं, और अब हम देखते हैं, देखिए वापस से देखिए, ये पहले ये वाला तो स्लेंटिंग लाइन था, अब देखिए फिर से ये स्ट्रेट लाइन हो गया।
ठीक है, तो ये था वॉल्यूम कंट्रोल मोड। अब असिस्ट कंट्रोल क्या होता है? असिस्ट कंट्रोल होता है जिसमें कि patient ट्रिगर करता है, ट्रिगर करता है, मशीन सेंस कर लेती है कि patient को सांस चाहिए और वो ब्रेथ डिलीवर करता है। ओके, तो patient जितनी बार ट्रिगर करेगा उतनी बार ही मशीन सांस देगी जितना आप पैरामीटर आपने सेट कर रखा है। जैसे इस वाले एग्जांपल में मैंने patient का टाइडल वॉल्यूम 500 सेट कर रखा है, रेस्पिरेटरी 15, पीप 8, एफ आई ओ टू 40। तो patient अगर ट्रिगर नहीं करता है तो 15 टाइम्स 500 एम एल पुश करेगा। अगर patient ट्रिगर करता है तो जितनी बार patient ट्रिगर करेगा उतनी बार मशीन टाइडल वॉल्यूम देगा। तो ये कैसे करता है, जैसे हमने 15 का सेट कर दिया रेस्पिरेटरी रेट, तो एवरी 4 सेकेंड ventilator patient को सांस देगा। तो से फॉर एग्जांपल 4 सेकेंड बाद ventilator ने सांस दे दी। अब एट द 6 सेकेंड patient ने ट्रिगर किया तो ventilator छठवें सेकंड में सांस दे देगा। उसके बाद में 6 सेकंड के बाद में 4 सेकंड वेट करेगा, क्योंकि हमने 4 सेकंड सेट कर रखा है। अगर 4 सेकंड के अंदर patient फिर से ट्रिगर करता है तो फिर से सांस दे देगा। ये सांस देने के बाद में फिर 4 सेकंड का वेट करेगा। अगर उन 4 सेकंड में patient सांस नहीं लेता है तो ventilator अपनी कंट्रोल ब्रेथ दे देगा। तो इस तरह से असिस्ट कंट्रोल फंक्शन करता है। तो इस ग्राफ में देखिए patient अभी अपना ट्रिगर नहीं कर रहा है, क्योंकि जो सेट कर रखा है 15 का वही 15 यहाँ पर है, जो टाइडल वॉल्यूम सेट कर रखा है वो यहाँ पर है। अभी patient कोई ट्रिगर नहीं कर रहा है। अब देखिए इसमें patient ने ट्रिगर किया, देखिए जब ट्रिगर कर रहा है तो यहाँ पर टी लिखा हुआ आ रहा है। अभी देखिएगा ट्रिगर टी लिखा हुआ आ रहा है, ये देखिए टी आ रहा है, तो इसका मतलब patient ट्रिगर कर रहा है। ग्राफ में कैसे देखेंगे, यहाँ पे एक छोटा सा पिंक जैसा एक लाइन आती है, पिंक लाइन करके, पिंक लाइन, इसका मतलब ये ब्रेथ patient ने ट्रिगर की है। अब इसमें देख रहे हैं हमने जो सेट किया है 15 का है और यहाँ पे 18 का है, इसका मतलब सेट रेट से ज़्यादा patient नीडी है, तो इसका मतलब patient ट्रिगर कर रहा है। तो ये हो गया असिस्ट कंट्रोल। इसमें आगे देखिए टी आया, देखिए ये सब patient ट्रिगर ब्रेथ है सारे ये। तो जितनी बार patient ट्रिगर करेगा उतने ही टाइम्स ventilator सांस देगा अपनी। इसमें देखिए 21 हो गया, जब सेट कर रखा है 15, इसका मतलब patient सांस ले रहा है। अब जब ट्रिगर नहीं कर रहा है patient तो देखिए एवरी 4 सेकेंड में, पता है 1 1 सेकेंड, 1 2 3 4, तो 4 सेकेंड में ventilator अपनी सांस दे देगा। देखिए अब हम देखते हैं S I M V. S I M V होता है सिंक्रोनाइज इंटरमिटेंट वेंटिलेटरी वेंटिलेशन। तो इसमें भी हम सेट करते हैं, क्या सेट करते हैं? रेस्पिरेटरी रेट। जैसे वॉल्यूम कंट्रोल में हम सेट क्या क्या कर रहे थे? Respiratory rate, PEEP, F I O two, tidal volume. ये चारों पैरामीटर इसमें भी सेट करने हैं। देखिए ये चारों पैरामीटर इसमें भी सेट करने हैं। साथ में I ratio, T pause, T inspiratory, ये सब इसमें भी सेट करना होता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो वॉल्यूम कंट्रोल था ये भी एक वॉल्यूम कंट्रोल है, पर ये सिंक्रोनाइज कर रहा है किससे? patient की ट्रिगर से। जैसे मैं बताता हूं आपको, जैसे 15 का सेट कर दिया तो एवरी 4 सेकेंड patient, अ, ventilator ब्रेथ देगा, तब patient ट्रिगर करे चाहे ना करे। अगर ट्रिगर करता है तो ये patient के साथ सिंक्रोनाइज कर लेगा और जो ट्रिगर किया है उसी के साथ मशीन सांस दे देगा। अगर 4 सेकंड में patient ट्रिगर नहीं करता है तो वॉल्यूम कंट्रोल ब्रेथ दे देगा। ओके, तो ये होता है एस आई एम वी। पर इसमें प्रॉब्लम क्या है, जैसे आपने 15 का सेट किया और patient की डिमांड है 25 ब्रेथ की, तो 15 तो ये कंट्रोल ब्रेथ देगा patient से सिंक्रोनाइज करके, बाकी जो 10 ब्रेथ होंगी उनको सपोर्ट नहीं करेगा, तो वो क्या है, बुरा मान जाएंगे। तो बुरा ना माने इसके लिए क्या करते हैं हम लोग, एक एडिशनल प्रेशर सपोर्ट भी सेट कर देते हैं। देखिए इस वाली सेटिंग में थोड़ा क्लियर नहीं दिख रहा है, लेकिन हमने 14 सेट कर रखा है, तो मतलब जो 15 ब्रेथ है उसको टाइडल वॉल्यूम 450 मिलेगा, और जो स्पॉन्टेनियस ब्रेथ हैं जो कि सिंक्रोनाइज नहीं हो रही हैं उनको प्रेशर सपोर्ट 14 का मिलेगा। ये देखिए, हाँ अब दिख रहा है इसमें, है ना। अभी ये कंट्रोल ब्रेथ है, देखिए एवरी 4 सेकेंड ये ब्रेथ देगा, एवरी 4 सेकेंड। अब देखिए patient ने अभी ट्रिगर करेगा patient, देखिए ट्रिगर किया patient, देखिए ट्रिगर किया तो सिंक्रोनाइज कर लिया है इसने, देखिए सिंक्रोनाइज कर लिया। अब इसमें देखिए ये 4 सेकंड में दिया तो patient के साथ ही दे दिया। अब देखिए ये 4 सेकंड से पहले दे दिया, देखिए ट्रिगर कर लिया patient ने, तो क्या किया इसने, ये प्रेशर दे दिया, प्रेशर सपोर्ट जो कि हमने सेट कर रखा था 14 का। तो एवरी 4 सेकंड अगर patient ट्रिगर करता है तो ये वॉल्यूम कंट्रोल ब्रेथ देगा, अगर नहीं ट्रिगर करता है तो ये मशीन से वॉल्यूम कंट्रोल ब्रेथ देगा। इन बिटवीन जो सांस आएंगी वो केवल प्रेशर सपोर्ट लगाएगा जो कि हमने 14 का सेट किया है। देखिए इसमें दो टाइप की ब्रेथ हो गई, ये वॉल्यूम कंट्रोल ब्रेथ हो गई क्योंकि फ्लो कांस्टेंट है, और ये प्रेशर सपोर्ट ब्रेथ हो गई क्योंकि इसमें प्रेशर कांस्टेंट है। तो ये हो गया एस आई एम वी।
पर पता है क्या प्रॉब्लम है इसमें? इसमें प्रॉब्लम यह है कि patient अगर कॉन्शियस ओरिएंटेड है और patient ट्रिगर नहीं करता है किसी ब्रेथ को, तो ventilator तो मशीन है, चार सेकंड में ये ब्रेथ दे देगी फोर्सफुली, जो कि patient को अनकंफर्टेबल होगा और उसकी वर्क ऑफ ब्रीदिंग बढ़ा लेगा। तो ये मोड कॉन्शियस patient में लेस टॉलरेबल होता है, कोई भी टॉलरेट नहीं करता है, इसलिए इसको वीनिंग की तरह ही यूज़ किया जाता है। तो ये मोड ज़्यादा यूज़ नहीं होता है नाउडेज। तो देखिए इसमें 15 सेट कर रखा है, 22 है, देख रहे हैं कितना ब्यूटीफुल आ रहा है। ये वाली ब्रेथ कैसी है? ये कंट्रोल्ड है, वॉल्यूम कंट्रोल्ड है। और ये कैसी है? प्रेशर सपोर्ट है, क्योंकि patient ने ट्रिगर कर दिया चार सेकंड से पहले। अब चार सेकंड पर ट्रिगर किया तो मशीन ने सिंक्रोनाइज कर दिया वॉल्यूम कंट्रोल के साथ। क्लियर? तो ये है एस I M V support. तो अगेन सारा पैरामीटर सेम है। अगर patient ट्रिगर नहीं करता है तो देखिए एवरी चार सेकंड में ये ब्रेथ देगा, ट्रिगर कर दिया तो सिंक्रोनाइज कर लेगा patient, patient के साथ में। तो एवरी चार सेकंड ब्रेथ जाएगी, ये होता है एस I am V. अब हम देखते हैं वॉल्यूम सपोर्ट ब्रेथ। तो ये फुली कॉन्शियस patient होना चाहिए। इसमें क्या है कि patient कॉन्शियस है, ओरिएंटेड है, जो डिजीज है वो ठीक हो रही है, लेकिन patient अभी इतना कैपेबल नहीं हुआ है कि सारी टाइडल वॉल्यूम वो जनरेट कर सके खुद से। तो वॉल्यूम सपोर्ट क्या करता है कि जब सपोर्ट करता है कि जैसे कि मुझे 500 ml की ज़रूरत है, मैं 300 ml अपना ले ले रहा हूँ, तो आप 200 ml सेट कर दीजिए, तो एक्स्ट्रा 200 ml दे देगा। तो ये सपोर्ट कर रहा है, 300 ml मेरी है, 200 ml मुझे मशीन दे रही है, तो ये वॉल्यूम सपोर्ट है। तो इसमें हमने सेट कर रखा है 410 ml, ओके. और ये बैकअप वेंटिलेशन है, ये 515 one two two ratio. Backup का मतलब ये है कि patient अगर एपनिया में चला जाता है, सांस लेना भूल जाता है, तो ventilator 15 रेस्पिरेटरी रेट 500 के टाइडल वॉल्यूम पे पुश कर देगा इनसाइड द लंग। तो ये हो गया वॉल्यूम सपोर्ट। इसमें देखिए क्या क्या सेटिंग होती है, tidal volume, PEEP, F I O two. एक होता है टी इंस्पिरेटरी राइज जो पहले बताया था, ट्रिगर फ्लो एंड इंस्पिरेशन। तो एंड इंस्पिरेशन क्या होता है, वॉल्यूम सपोर्ट में वॉल्यूम कंट्रोल में डिफरेंस क्या है कि वॉल्यूम सपोर्ट में जो इंस्पिरेटरी टाइम होता है वो patient खुद डिसाइड करता है, जबकि वॉल्यूम कंट्रोल में क्या था, आप सेट कर रहे थे। इसमें वॉल्यूम सपोर्ट में patient खुद डिसाइड करता है कि मुझे कितनी इंस्पिरेटरी टाइम चाहिए। तो मशीन ब्रेथ देना कब स्टॉप करेगा, कब प्रेशर देना स्टॉप करेगा, जबकि फ्लो उसका 30% से कम आ जाएगा। तो देखिए 30% सेट कर रखा है तो उसका जो फ्लो है वो पीक फ्लो से 30% तक नीचे आ जाएगा, तब ये प्रेशर देना बंद कर देगा। तो इसको हम सेट कर सकते हैं, इसको हम सेवेंटी परसेंट तक सेट कर सकते हैं, जीरो टू सेवेंटी परसेंट। तो जीरो का मतलब क्या है, जब फ्लो जीरो हो जाएगा तो ventilator सांस देना बंद करेगा। तो ये हो गया वॉल्यूम सपोर्ट। तो ये कॉन्शियस ओरिएंटेड patient में लगाया जाता है, ये एक वीनिंग का तरीका है। अब इसमें देखते हैं, देखिए patient सांस नहीं ले रहा है, ट्रिगर नहीं कर रहा है, देखिए patient सांस नहीं ले रहा है, तो इसमें क्या होगा, patient बैकअप वेंटिलेशन में चला जाएगा। जो आपने सेट कर रखा है बैकअप, तो patient एपनिया में जाएगा, वो इसमें चला जाएगा। देखिए बैकअप में भी चला जाएगा अभी ये, देखिए बैकअप आ गया, लिखा गया बैकअप। तो आपने जो 15 की रेट सेट कर रखी थी, टाइडल वॉल्यूम 500 सेट कर रखा था, वो अपने आप मिलने लग जाएगा। अगर patient ट्रिगर करता है तो ये बैकअप चला जाएगा। देखिए अभी patient ट्रिगर करेगा तो ये चला जाएगा। तो जब patient ट्रिगर करेगा तो बैकअप चला जाएगा और patient को जो वॉल्यूम सपोर्ट हमने सेट कर रखा है उतना ही वॉल्यूम जाएगी। तो ये हो गया वॉल्यूम कंट्रोल मोड। तो इसमें चार आते हैं, control mode, assist control, S I M V plus P S and pressure support ventilation. तो होपफुली आपको ये समझ में आया होगा। अगर कोई चीज़ छूट गई है या समझ में नहीं आई है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मुझे लिख के भेजिए, मैं अगले लेक्चर में इसको कवर करने की कोशिश करूंगा। थैंक यू, फिर मिलेंगे एक न्यू मॉड्यूल के साथ में।